Dear student, welcome to my YouTube channel Singh classes. दोस्तों आपको पता है कि हम आपको SD Yadav बुक का चैप्टर नंबर 13 करा रहे हैं, लाभ और हानि, Loss & Profit, जिसमें हमने दोस्तों आपको अभी तक 64 क्वेश्चन तक सॉल्व करा दिया है। आज जो हम बात करने वाले हैं वो बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 65 से और 124 तक। और दोस्तों आपको एक बात तो पता है कि इस बुक में टाइप वाइज क्वेश्चन दिए हुए हैं और एक टाइप में कम से कम 10 या 12, 8, 10, 12, किसी में कम दे रखे हैं, किसी में ज़्यादा दे रखे हैं, टाइप के क्वेश्चन आपको दिए हुए हैं। उसमें से हम दोस्तों टाइप वाइज आपको करा रहे हैं, लेकिन पूरे टोटल क्वेश्चन आपको एक ही टाइप के नहीं कराएंगे। एक जैसे काफ़ी क्वेश्चन हो जाते हैं और एक जैसे इस किताब में बहुत सारे क्वेश्चन आपको दिए, तो एक जैसे क्वेश्चन हम आपको नहीं करा रहे। हर टाइप में से 3 या 4 क्वेश्चन हम आपको सॉल्व कराएंगे, जिससे आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर होगा और बहुत ही जल्दी आप आसानी से इस बुक का सॉल्यूशन भी कर पाएंगे। और दोस्तों वही क्वेश्चन कराएंगे जो कि इसमें सेम नहीं है, अब थोड़ा थोड़ा सा चेंजेस हम उन सभी को कराएंगे और जो सेम है उनको नहीं कराएंगे। सेम में हम एक दो क्वेश्चन आपको कराएंगे जिसके आपको पता लगे कि हम आपको जो कॉन्सेप्ट बता रहे हैं उससे आप आसानी से इस बुक का सॉल्यूशन कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 65 पर चलते हैं और बहुत ही बेहतरीन तरीके से कॉन्सेप्ट के साथ क्वेश्चंस को करते हैं। देखिए my dear student, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 65 जो कि इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है और जो कि टाइप है आपका, जब दो वस्तुएं समान मूल्य पर बेची जाए। समान मूल्य पर बेची जाए मतलब आपका क्या है, विक्रय मूल्य समान होगा। विक्रय मूल्य क्या होगा my dear student, समान होगा और क्रय मूल्य अलग अलग होगा। ठीक है, क्रय मूल्य क्या होगा my dear student, अलग अलग होगा। ठीक है कि नहीं। अब देखिए इस टाइम में से तीन क्वेश्चन हम कराएंगे क्योंकि इसमें जितने भी क्वेश्चन दे रखे सब सेम एज it is एक जैसे दिए हैं, थोड़ा सा चेंज है एक दो क्वेश्चन में, उनको मैंने यहाँ पे उठाया हुआ है और बहुत ही अच्छे तरीके से हम इसका सॉल्यूशन भी करने वाले हैं। ठीक है कि नहीं। अब देखिए ये कह रहा है राहुल दो हेलमेट रुपये बारह सौ बत्तीस की दर से बेचता है, मतलब एक को बेचा बारह सौ बत्तीस का, उसे एक पर बारह परसेंट का लाभ, दूसरे पर बारह परसेंट की हानि होती है, तो पूरे सौदे में कुल हानि क्या होगी। My dear student आपको सबसे पहले क्या करना है कि एक को बेच रहा है बारह सौ बत्तीस में, बारह सौ बत्तीस में बेच रहा है एक को, तो दोनों को कितने में बेचा होगा भैया, दो का मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि बारह सौ बत्तीस में प्रत्येक को बारह सौ बत्तीस में बेचा है, तो दोनों को बारह सौ बत्तीस बारह सौ बत्तीस में बेचा होगा, तो टू का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा सिक्सटी फोर और ये आ जाएगा ट्वेंटी फोर। चौबीस सौ चौंसठ में उसने दोनों को बेचा, लेकिन दोनों का खरीदने का यहाँ पे रेट अलग अलग होगा, सीपी अलग होगा। अब थोड़ा सा समझ लेते हैं डिटेल में कैसे। डियर स्टूडेंट वो हमसे कह रहा है क्वेश्चन में कि उसे एक पर बारह परसेंट लाभ होता है और दूसरे पर बारह परसेंट हानि होती है, तो इतने में बेचने पर ही उसे लाभ हो रहा है, उतने में बेचने पर ही उसे हानि हो रही है। मतलब बारह सौ बत्तीस में उसने पहले को बेचा तो उसमें बारह परसेंट लाभ शामिल है, मतलब एक सौ बारह परसेंट है ये आपका, ठीक है। इंटू हंड्रेड सीपी निकालने के लिए कि हंड्रेड परसेंट वो कितना था। दूसरे को माय डियर स्टूडेंट बारह सौ बत्तीस में उसने बेचा है, लेकिन क्या है माय डियर स्टूडेंट उसमें बारह परसेंट हानि है, मतलब ये एट्टी एट परसेंट है, इंटू कितना, बात है समझ में, ठीक है। यहाँ तक तो कोई डाउट, ठीक है। यहाँ से अब माय डियर स्टूडेंट ध्यान से इसको कर लेते हैं और सीधा क्रॉस करते हैं अब इसको। देखिए फोर से करके बताएंगे, पहले फोर से थ्री और फोर से यहाँ एट, ठीक है। फोर से यहाँ से टू और सीधा सीधा हिंदी में बता देते हैं, चार दूना आठ और चार अट्ठे बत्तीस, ठीक है। और ये सात चौका अट्ठाईस और ये सात चौका अट्ठाईस और सात चौका अट्ठाईस, ये ग्यारह सौ हो जाएगा। कितना आ जाएगा, ग्यारह सौ। यहाँ से इसको भी इलेवन से क्रॉस हो रहा होगा, ग्यारह कम ग्यारह और ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, आठ एकम आठ, आठ चौका बत्तीस ही हो जाएगा चौदह सौ, ठीक है। मतलब एक ही कीमत थी ग्यारह सौ, एक ही कीमत थी चौदह सौ, तो टोटल मिला के कितनी होगी माय डियर स्टूडेंट, टोटल कर लेंगे इसको पच्चीस सौ। देखिए उसको पड़ी थी वो पच्चीस सौ की, मतलब उसने खरीदी थी वो पच्चीस सौ में और बेच दी चौबीस सौ चौंसठ में, तो कितने का घाटा उठाया उसने, छत्तीस का। ये आपका आंसर आ जाएगा। ये बहुत ही सिंपल है, आप आसानी से इसको कर सकते थे। छत्तीस आपका क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है कि नहीं। अब थोड़ा सा इसको और समझ लेते हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से इसको हम करने वाले हैं, आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक एक बेहतरीन कॉन्सेप्ट हम आपको इसमें बताएंगे, ध्यान से देखिएगा, फ्रैक्शन से नहीं बताएंगे, फ्रैक्शन से काफ़ी टाइम आपको लग जाएगा। दूसरा क्वेश्चन भी इसी टाइप का है दोस्तों, कि इसमें कह रहा है कि दो वस्तुओं में से प्रत्येक को सैंतालीस सौ बावन रुपये में बेचा जाता है, या बेचा शब्द रह गया है। विक्रेता को एक वस्तु की बिक्री पर बत्तीस परसेंट लाभ और दूसरे पर अट्ठाईस परसेंट हानि होती है। समग्र रूप से लाभ या हानि का प्रतिशत आपको बता। देखिए प्रत्येक को बेच रहा है माय डियर स्टूडेंट वो कितना, सैंतालीस सौ बावन में, तो हम टू का कर देंगे यहाँ पे मल्टीप्लाई, टू का करेंगे मल्टीप्लाई तो ये हो जाएगा फोर, ये हो जाएगा जीरो, यहाँ से फिफ्टीन का फाइव और यहाँ से फोर टू जीरो ट्रिक नाइन, नौ हज़ार पाँच सौ चार में उसने बेच दिया दोनों को मिला के। अब देखिए उसका सीपी क्या रहा होगा, सीपी अलग अलग होगा माय डियर स्टूडेंट, होगा कि नहीं होगा। सिंपल सी बात है कि सीपी अलग अलग होगा। कैसे कि सैंतालीस सौ बावन में बेचा तो पहले पर बत्तीस परसेंट का लाभ हुआ तो एक सौ बत्तीस हो गया, इंटू कितना सौ, ठीक है। ग्यारह से क्रॉस हो रहा है नीचे तो ग्यारह से ऊपर वाला भी क्रॉस, ग्यारह चौका चौवालीस और ग्यारह तीन तैतीस, ग्यारह दुना बाईस, ग्यारह कम ग्यारह और ग्यारह दुना बाईस। अब ये बारह से क्रॉस हो रहा होगा जरूर हंड्रेड परसेंट, बारह तीन छत्तीस और यहाँ से बचा कितना माय डियर स्टूडेंट सात, बारह छक्के बहत्तर, छत्तीस सौ हो गया। एक की सीपी कितनी आ गई छत्तीस सौ। दूसरा यहाँ पर देखिए माय डियर स्टूडेंट तो क्या है अट्ठाईस परसेंट हानि, तो सैंतालीस सौ बावन में बेचने पर ही उसे अट्ठाईस परसेंट हानि हो रही थी तो सेवेंटी टू परसेंट ये रह गया।
सेवेंटी टू रह गया, ठीक है, इंटू हंड्रेड परसेंट हटाने के लिए। यहाँ से नौ पंजा नौ पंजा पैंतालीस, दो और नौ दो अठारह और नौ अट्ठे बहत्तर और ये नौ अट्ठे बहत्तर, आठ छिंगा अड़तालीस, आठ छिंगा अड़तालीस, छियासठ सौ ये हो गया, ठीक है कि नहीं। तो ये इन दोनों को माय डियर स्टूडेंट ऐड करेंगे तो ये हो जाएंगे आपके दस हजार दो सौ, ठीक है। मतलब दस हजार दो सौ में खरीदे और बेच दिए नौ हजार पाँच सौ चार में, तो इसका मतलब उसे घाटा जो हुआ है वो छह सौ छियानवे का हुआ है, ठीक है। छह सौ छियानवे का घाटा कितने से हुआ है, ये दस हजार दो सौ से, गुणा कितना सौ, दो जीरो से दो जीरो कटेगा, तीन दूना छः, तीन तिया नौ, तीन दूना छः बट्टे तीन तिया नौ, तीन चौका बारह, दो से काट देंगे भैया, दो एकम दो, दो एकम दो, दो छिक्का बारह, और यहाँ से दो एकम दो सत्रह, सत्रह पंजे पिचासी, सत्रह छिक्के एक सौ दो, सत्रह छिक्का एक सौ दो, ठीक है, सत्रह छिक्का एक सौ दो। तो सिक्स पॉइंट कुछ आंसर आपका आ रहा होगा। तो यहाँ से देख लियो। और पहली बात मैंने आपको बता दी, आपको बता दूं कि इतने में बेचा नौ हज़ार पाँच सौ चार में और, और खरीदा था दस हज़ार में, तो मतलब लॉस हो रहा है, तो लॉस वाला वो देख लेंगे आगे, आपको डिवाइड करने की जरूरत नहीं है, आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है कि नहीं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन पर। इस टाइप के तीन हम क्वेश्चन करा रहे हैं, sixty five, sixty six, sixty seven, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट टाइप पे पहुंचेंगे। देखिए अब यहाँ पर क्या कह रहा है कि नौ सौ पचहत्तर के मूल्य पर बेचा जाता है दो वस्तुओं में से प्रत्येक को, उनमें से एक वस्तु पर विक्रेता को तीस परसेंट लाभ होता है और दूसरे पर पच्चीस परसेंट हानि होती है। विक्रेता कुल मिलाकर प्रतिशत लाभ या हानि। सेम इसी टाइप के, सभी इसी टाइप के क्वेश्चन थे, इस वजह से दोस्तों मैं तीन ही क्वेश्चन आपको करा रहा हूँ कि कौन सा आपको समझ में आ जाए। तो नौ सौ पचहत्तर में एक को बेचता है तो दोनों को कितने में बेचेगा, गुणा कर देंगे दो का, तो दो पंजा दस, दो सत्ते चौदह और एक पंद्रह, और ये दो नौ अठारह एक उन्नीस, उन्नीस सौ पचास, ठीक है कि नहीं। अब थोड़ा सा यहाँ समझ लेते हैं माय डियर स्टूडेंट कि नौ सौ पचहत्तर में बेचने पर ही एक पर तीस परसेंट लाभ हो रहा था, तो एक सौ तीस हो गया, गुणा कितना सौ, जीरो से जीरो, तेरह सत्ते इक्यानवे, तेरह पंजे पैंसठ, सात सौ पचास, ठीक है। दूसरा नौ सौ पचहत्तर में ही क्या हो रहा था माय डियर स्टूडेंट, पच्चीस परसेंट हानि हो रही थी, तो ये हो गया आपका कितना पचहत्तर गुणा कितना सौ, तो पच्चीस चौका सौ, पच्चीस तिया पचहत्तर, तीन तिया नौ, और ये हो जाएगा तीन दूना छः, तीन पंजा पंद्रह, तो ये हो जाएगा तीन चौका बारह, बारह और तेरह सौ। ये कितने हो जाएंगे माय डियर स्टूडेंट आपके, इनको ऐड कर देंगे यहाँ पे, क्योंकि ये बन जाएगा आपका सीपी, सीपी हो जाएगा तेरह सौ और सात सौ, दो हज़ार और दो हज़ार पचास हो जाएगा। मतलब घाटा कितने का हो रहा है उसे देखें तो सौ रुपये का घाटा हो रहा है, कितने थे दो हज़ार पचास पर।
ठीक है कि नहीं, बात आई समझ में, कोई डाउट तो नहीं है। उसके बाद इंटू करेंगे यहाँ पे हंड्रेड का, जीरो से जीरो, पाँच से काटेंगे, पाँच दूना दस, पाँच एकम पाँच, सॉरी पाँच चौका बीस और पाँच एकम पाँच, ठीक है। और यहाँ से पाँच दूना दस, ये हो जाएगा दो सौ बट्टे कितना माय डियर स्टूडेंट, इकतालीस। अब इसका डिवाइड देके आपको आंसर करना है और ऑप्शन जो भी है इसका ठीक आपको कमेंट बॉक्स में मुझे बताना है, ठीक है। तो ये हमारे टाइप जो था आज का लॉस प्रॉफिट का 65, 66, 67, इसमें से तीन क्वेश्चन मैंने आपको कराए हैं जो कि एज इट इज सेम थे, ठीक है, एक ही तरीके से। अब नंबर सेकंड बहुत ही अच्छा है, इसको बड़े ध्यान से हम करेंगे कि जब कुछ वस्तुओं का क्रय मूल्य कुछ अन्य वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर, मतलब सीपी कुछ वस्तुओं के क्रय मूल्य के, एसपी कुछ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर, ये आपको करना है, ठीक है, क्रय मूल्य। अब देखिए इसको बड़े डिटेल में समझते हैं कि क्वेश्चन में कह रहा है माय डियर स्टूडेंट कि 25 पुस्तकों का क्रय मूल्य 20 पुस्तकों के बिक्री मूल्य के बराबर है। देखिए तो काकी के का मतलब हिंदी में क्या होता है, मैथ में क्या होता है, मल्टीप्लाई। तो अगर मैं कहूँ 25 पुस्तकों का क्रय मूल्य, तो मैं कह रहा हूँ 25 पुस्तकों का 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 मतलब मल्टीप्लाई क्रय मूल्य बराबर है 20 पुस्तकों के विक्रय मूल्य के, है कि नहीं है, ठीक है। तो यहां से अगर हम देखें तो क्रय मूल्य हो गया 20, विक्रय मूल्य हो गया आपका कितना 25, ठीक है। तो मतलब 20 में खरीदा 25 में बेच दिया, तो 5 का फायदा हो गया कितने पर, 20 पर, गुणा कितना 100, फायदा हो रहा है मतलब प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। लाभ ही पूछा आपसे, तो 5 से कितना ये 4 और 4 से कितना ये 25, 25% प्रॉफिट आपको हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल ठीक भी हो जाएगा, ठीक है कि नहीं। और घबराने की आपको इसमें कोई जरूरत नहीं है, बहुत ही सिंपल तरीके से हम इसको कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यहां से ये कह रहा है यदि 28 वस्तुओं का लागत मूल्य 21 वस्तुओं के बिक्री मूल्य के बराबर है तो लाभ का प्रतिशत कितना है। वही बात है भैया कि 28 वस्तुओं का लागत मूल्य मतलब सीपी बराबर है 21 वस्तुओं के एसपी के, ठीक है। तो यहां से सीपी हो जाएगा माय डियर स्टूडेंट ये, और एसपी हो जाएगा माय डियर स्टूडेंट ये, ठीक है। तो इसका मतलब कि भैया 21 में खरीदा 28 का बेच दिया, तो कितने का 7 का फायदा हो रहा है, कितने पर, 21 पर, गुणा कितना 100, तो सात या इक्कीस ये हो जाएगा सौ बट्टा तीन, मतलब ये हो जाएगा तैतीस सही एक बट्टा तीन, जो कि ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल ठीक है। ऐसे क्वेश्चन हम चुटकियों में सॉल्व कर सकते हैं, कोई घबराने वाली बात नहीं हो। जब हमारा पूरा वीडियो आप देख लेंगे तो लास्ट में आपको पता चलेगा कि जो जितने का सामान खरीदा उतना ही उस पर परसेंट या इतने परसेंट का प्रॉफिट या लॉस होता है, उसको बहुत ही बेहतरीन कॉन्सेप्ट मैं आपको बताऊंगा।
देखिए ये भी सेम ऐसा ही है। देखिए इससे हमें पता करना है कि प्रॉफिट हो गया लॉस। ये कह रहा है सोलह वस्तुओं का विक्रय मूल्य बीस वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर है, उल्टा दे दिया, मतलब सोलह वस्तुओं का विक्रय मूल्य मतलब एसपी बराबर है बीस वस्तुओं के सीपी के, तो एसपी हो जाएगा बीस और सीपी हो जाएगा सोलह। ठीक है कि नहीं, बात आई समझ में? तो इसका मतलब माय डियर स्टूडेंट कि खरीदा सोलह में और बेच दिया माय डियर स्टूडेंट कितने में, बीस में। ठीक है भाई, सोलह में खरीदा बीस में बेच दिया तो फायदा कितना, चार का, और खरीदा कितने में था, सोलह में, गुणा कितना, सौ। चार चौका सोलह और चार से कितना पच्चीस, तो ये हो जाएगा पच्चीस परसेंट प्रॉफिट। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका ए बिल्कुल ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी हमारे यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं और एक क्वेश्चन इसको भी बड़े ध्यान से हम समझ लेते हैं 82 तक, फिर उसके बाद सेम क्वेश्चन थे मैंने नहीं डाला इसमें, ज़्यादा क्वेश्चन एक जैसे नहीं डाले हैं कि एक व्यक्ति 400 आम, देखिए मैं बहुत स्पीड से करा रहा हूँ इन क्वेश्चन को, इतनी ही स्पीड से आपको एग्जाम करना है कि 400 आम 320 आमों के क्रय मूल्य पर बेचता है, मतलब जितने में उसने 320 आम खरीदे थे, ठीक है, उतने में ही, देखिए यहां से एक चीज को समझना है, एक व्यक्ति 400 आम 320 आमों के क्रय मूल्य के बराबर बेचता है, बात ही समझ, तो इसमें हानि का प्रतिशत बताना है कि मतलब उसने 400 खरीदे और बेच दिए 320, क्योंकि ये कह रहा है एक व्यक्ति 400 आम 320 आमों के क्रय मूल्य के बराबर बेचता है, ठीक, 400 आम 320 आमों के क्रय मूल्य के बराबर बेचता है, मतलब जितने में उसने आम खरीदे थे उतने में ही वो आम क्या है 320 बेचे हैं। ठीक है, बात है समझ में। तो सीधी सी बात है, मतलब 400 में खरीदे 320 में बेचे तो घाटा हो रहा है कितने का, 80 का। ठीक है, कितने पर, 400 पर, गुणा कितना, 100, दो जीरो से दो जीरो, चार से कितना बीस, बीस परसेंट लॉस आ जाए। ये ऑप्शन नंबर आपका सी बिल्कुल ठीक हो जाए। ठीक है कि नहीं। और ये बहुत ही तुच्चे लेवल का सवाल था, घबराने की कोई जरूरत नहीं है ऐसे क्वेश्चनों में आपको। और बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसके विविध जो मैस्कुलिन वो चैप्टर है ना, वो टाइप है इसका, उसको बहुत ही बेहतरीन तरीके से हम आपको कराएंगे। अब ये आ जाता है नेक्स्ट टाइप। ठीक है, इस टाइप में और इससे अगले टाइप का एक ही पैटर्न मैं आपको बताऊंगा, दोनों टाइप में एक जैसे ही क्वेश्चन है, थोड़ा सा चेंज है, लेकिन हम आपको एक ही तरीके से बताने वाले हैं। क्योंकि ये वाला जो टाइप है वो कह रहा है कि जब रुपए ए में बी वस्तु खरीद कर और रुपए बी में ए वस्तु बेची जाए। ठीक है, मतलब क्वेश्चन को समझ लेते तब आपको क्लियर हो जाएगा कि यदि राजन रुपए बीस में इक्कीस कलम खरीदता है तथा सभी कलम इक्कीस रुपए में बीस की दर से बेच देता है तो लाभ का प्रतिशत। ध्यान से समझना है आपको, कह रहा है कि रुपए बीस में इक्कीस कलम खरीदता है और रुपए इक्कीस में बीस कलम बेच देता है, यही तो है। अब इसका छोटा सा कॉन्सेप्ट मैं आपको बताऊंगा। आपको क्या करना है, इन अंदर वाले का मल्टीप्लाई चार सौ इकतालीस, बाहर वालों का मल्टीप्लाई चार सौ, ठीक है, और यहाँ से नीचे यही जो बाहर वाले का मल्टीप्लाई वही नीचे आपका लग जाएगा, ठीक है, इंटू कितना सौ, दो जीरो से दो जीरो क्रॉस होगा, ये बचेगा आपका इकतालीस बट्टे कितना चार, चार से भाग देंगे आ जाएगा ten point two five percent profit. अगर ये वाली वैल्यू माइनस होके प्लस में आ रही है तो इसका मतलब प्रॉफिट, ठीक है, और नेगेटिव सॉरी प्लस में आ रही है तो प्रॉफिट, नेगेटिव आ रही है तो आपको लॉस। बस इतना ध्यान रखना है। बातें समझ में। आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को और देखते हैं। देखिए अब इसमें आपको फॉर्मूले को रटने की जरूरत नहीं थी, इसको कॉन्सेप्ट को आपको समझना था कैसे, ध्यान से देखिएगा। पहले हमने रुपए लिखे थे तो हम यहाँ पे भी रुपए लिखेंगे कि एक्स अमरूद रुपए वाई में और वाई अमरूद एक्स रुपए में। तो पहले हम रुपए लिखे लिखते हैं यहाँ पे, तो रुपए वाई में कितने एक्स अमरूद और रुपए एक्स में वाई अमरूद, ठीक है, बात आई समझ में। अंदर वालों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, बाहर वालों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा वाई स्क्वायर, और बाहर वाले को ही रख देंगे यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पे परसेंट लगा दीजिए बस, क्योंकि यहाँ पे परसेंट की बात हो रही है, यहाँ पे पैसा नहीं निकालना, नहीं तो हंड्रेड हम ले लेते। लेकिन दोस्तों इसमें कैसे पता करें लाभ हुआ है या उसे हानि हुई है, ठीक है, बात तो ये है क्योंकि इस तरीके के दो ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, एक लॉस में एक प्रॉफिट में, इसलिए इसने एक कंडीशन दी है कि x की वैल्यू y से बड़ी है, तो x की वैल्यू अगर y से बड़ी है तो इसका मतलब प्लस में आंसर आएगा, तो प्रॉफिट वाला ऑप्शन हो जाएगा। अगर इस जगह होता कि y की वैल्यू बड़ी है x से, तो हम लॉस वाला ऑप्शन यहाँ पे टिक करते। बात है समझ में। ये कंडीशन जो दी है वो इसीलिए दिया दी है आपको कि माय डियर स्टूडेंट अगर x की वैल्यू बड़ी है तो प्लस में आंसर आएगा तो आपका प्रॉफिट होगा, मैंने आपको बता दिया है। माइनस में आता कब, जब y की वैल्यू बड़ी होती, ठीक है कि नहीं। आगे बढ़ते अब देखिए इसी टाइप टाइप यही है, इसमें थोड़ा सा चेंज है। जैसे जब रुपए ए में बी के भाव से वस्तुएं खरीदी जाए और सी में डी के भाव से बेची जाए, तो ज़्यादा घेसला तो मैं आपको नहीं बता रहा, मैं आपको वही तरीका बताऊंगा जो मैंने आपको अभी जस्ट बताया था, उसी तरीके से हम इसका भी सॉल्यूशन करने वाले हैं। तो आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं, एक ही तरीके से हम दोनों को करेंगे। देखिए कि इसने कहा एक विक्रेता ने रुपये सात में इक्कीस के हिसाब से सेब खरीदता है और रुपये दो में पाँच बेच देता है, इसका परिणाम क्या होगा। देखिए रुपये सात में माय डियर स्टूडेंट इक्कीस के हिसाब से खरीदता है और रुपये दो में पाँच के हिसाब से बेच देता है। मैंने आपको क्या कहा था, अंदर वालों को मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा बयालीस, बाहर वालों को मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा पैंतीस, और बट्टे आ जाएगा आपका पैंतीस, गुणा हो जाएगा आपका सौ। बस आपको इतना ध्यान रखना है। यहाँ से रह जाएगा माय डियर स्टूडेंट आपका कितना सेवन अपॉन थर्टी फाइव, और ये हो जाएगा आपका इंटू हंड्रेड। सेवन से कितना फाइव, फाइव से कितना ट्वेंटी, ट्वेंटी परसेंट देखिए प्लस में आंसर आ रहा है तो प्रॉफिट।
क्या वही तरीका है कि प्लस में आंसर आ रहा है तो प्रॉफिट कितना, ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट। बात है समझ में। आगे बढ़ते हैं, देखिए टुच्चे लेवल के सवाल हैं, चुटकियों में सॉल्व होने वाले हैं, ऐसा घबराने की इसमें कोई ज़रूरत नहीं है। अब देखिए कि इसमें थोड़ा सा समझना है आपको, ठीक है। इसमें कहा है कितने संतरे बेचे, ये आपसे पूछा गया है, इसमें वो नहीं पूछा गया कि आपको परसेंटेज कितना है, तो इसको बड़े ध्यान से हमको समझना है। देखिए कैसे, एक व्यक्ति ने रुपये चौंतीस में आठ की दर से संतरे खरीदे, रुपये सत्तावन में बारह की दर से बेच देता है, तदनुसार पैंतालीस रुपये का लाभ कमाने के लिए उसे कुल कितने संतरे बेचे। यहां तक कोई डाउट किसी स्टूडेंट को नहीं होना चाहिए, क्योंकि मैंने अभी कुछ कराया नहीं है, केवल क्वेश्चन पढ़ा है, ठीक है। और क्वेश्चन पढ़ना आप भी जानते हो। देखिए, लेकिन समझने वाली बात थी, इसमें क्या है, आपको एक्स वाई वाला फॉर्मूला नहीं लगाना है, क्योंकि यहाँ पे परसेंटेज की कोई बात ही नहीं हो रही है, तो इसमें हम इतना घबराएंगे भी नहीं और बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसको सॉल्व भी करेंगे। कैसे करेंगे थोड़ा सा समझ लेते हैं कि मैं डियर स्टूडेंट चौंतीस रुपये में आठ की दर से बेच रहा है, मतलब आठ बेच रहा है, खरीद रहा है, सॉरी आठ खरीद रहा है चौंतीस में, तो एक इसने कितने में खरीदा होगा, चौंतीस बट्टा आठ, मतलब सत्रह बट्टे चार। बात आई कि नहीं समझ में, ठीक है कि नहीं। और वही वाली कंडीशन इसके लिए हो जाएगी कि बारह बेचता है कितने में, सत्तावन में, तो इसका मतलब एक बेचा होगा इसने सत्तावन बट्टे कितना, बारह। तो यहां से ये देख लें तो ये हो जाएगा माय डियर स्टूडेंट तीन एक तीन, तीन नंबर सत्ताईस और तीन चौका बारह, चार से ये चार क्रॉस हो जाएगा, इसको रेशियो मिलाएंगे, मतलब सत्रह बट्टे चार और यहाँ से हो जाएगा उन्नीस बट्टे चार, सी पी एस पी, ठीक है, ये सी पी और ये एस पी, तो चार से चार कट जाएगा। तो माय डियर स्टूडेंट आपका जो सी पी और एस पी रह गया, कि आपका जो सी पी और एस पी हो गया वो सत्रह और उन्नीस रह गया, इसका मतलब दस से बेचता है तो लाभ कमाने के लिए पैंतालीस का लाभ कमा, तो यहाँ से कितने का लाभ कमा रहा है, दो का, वहां उस लाभ को कितना बता रहा है पैंतालीस, तो पैंतालीस का मल्टीप्लाई कर देंगे, टोटल कितना हो जाएगा नब्बे। बात आई समझ में, ठीक है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए किसी भी स्टूडेंट को। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, और इसी टाइप का है, इसी पैटर्न बेस्ड है जो मैंने आपको अभी बताया, तो इसमें हानि या लाभ का परसेंट आपसे पूछा गया। देखिए, एक लड़के ने रुपए सोलह के अठारह की दर से अंडे खरीदे और रुपए बीस के बाईस की दर से बेच दिए, उसका लाभ अथवा हानि का प्रतिशत बताना। कि रुपए सोलह में अठारह खरीदे और रुपए बीस में बाईस बेच दिए।
ठीक है, इन अंदर वाले का मल्टीप्लाई पैसों का अठारह दूना छत्तीस, तीन सौ साठ हो जाएगा, और सोलह धाड़े एक सौ साठ, तीन सौ बीस हो गया, सोलह दूनी बत्तीस, ये हो जाएगा माय डियर स्टूडेंट आपका दो पाँच तीन सौ बावन अपॉन आपका तीन सौ बावन ही रहेगा गुणा आपका सौ। यहाँ से बचेगा आपका आठ, मतलब प्लस में आ रहा है तो प्रॉफिट हो रहा है तीन सौ बावन गुणा कितना, यहाँ से सौ। आठ से काटेंगे, आठ चौका बत्तीस और आठ चौका बत्तीस, चार से कितना पच्चीस और चार से कितना ग्यारह, तो पच्चीस बट्टा ग्यारह, पच्चीस बट्टा ग्यारह मतलब हो गया ग्यारह दूना बाईस, तीन बट्टे ग्यारह, प्रॉफिट प्लस है तो प्रॉफिट दो से तीन बट्टे ग्यारह, दो से तीन बट्टे ग्यारह परसेंट प्रॉफिट, ये आंसर आ गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इस टाइप के क्वेश्चन के लिए जस्ट इन सेकंड वाली मैं ट्रिक आपको बताऊंगा साथ ही साथ, लेकिन पहले इसका कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं, उसके बाद हम इसको करने वाले हैं। देखिए ध्यान से कैसे कि क्वेश्चन में कहा है यदि मेज का मूल्य, देखिए ये जो टाइप है वो क्या है वो आपने कई बार यूट्यूब पर देखा होगा, आपने किताब में तो पढ़ ही लिया है कि जब मूल्य में प्रतिशत वृद्धि कमी होने पर वस्तु की कुछ मात्रा अधिक या कम मिले, अधिक या कमी कम मिले, कम या कमी लिखी कम मिले, ठीक है, ये आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, अधिक या कम, इसको हटाई देते हैं, अधिक या कम, ठीक है, कम कर देते हैं, ले मात्रा ही गायब कर दी मैंने इसकी, ठीक है। अब ये कह रहा है यदि मेज का मूल्य 25% बढ़ाया जाता है तो एक व्यक्ति 25,000 में 25 मेज कम, यहाँ काम लग गया, इसको हटा दीजिए, कम खरीद पाता है, मेज का मूल्य क्या है। देखिए टाइपिंग मुझे अपने आप करनी पड़ती है तो टाइपिंग में दिक्कत हो जाती है, लेकिन आपके पास बुक तो ऑलरेडी है, वहाँ से आप देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बुक में भी कभी कभी टाइप गलत हो जाता है यार, इंसान ही तो करते हैं, ठीक है, भगवान थोड़ी ना टाइप करते हैं। अब थोड़ा सा हम लेते हैं, देखिए क्या कि मूल्य जो है, रेट जो है 25% बढ़ाया गया, तो 25% का फ्रैक्शन होता है एक बटा चार, तो चार से कितना कर दिया गया मूल्य पाँच, ठीक है, मूल्य चार से पाँच कर दिया गया, तो वस्तु जो मिलेगी, कंजप्शन जो खर्च होगा वो कितना हो रहा है, पाँच से कितना चार, पहले हो रहा था पाँच खर्च, अब हो रहा है कितना चार, ठीक है। यहां से देखें तो पच्चीस मेज कम खरीद पाता है, तो कितना कम खरीद पा रहा है, यहां से कितना कम खरीद पा रहा है एक, और वो कितना बता रहा है पच्चीस, ठीक है। तो इस समय उसने जो खरीदी होंगी वो पच्चीस चौका कितनी सौ, पहले खरीदूंगी पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस। आपसे पूछा गया मूल्य बताना, आपको क्या बताना, मूल्य बताना है। तो इसमें क्या करेंगे माय डियर स्टूडेंट, कुछ नहीं आपको करना है। मूल्य करने के लिए आप क्या करेंगे, 125 का भाग दे देंगे 2500 में, तो ये 25 दुना ये 200 पुराना मूल्य आपका आ जाएगा। नया पूछेगा तो 25% बढ़ा देंगे इसका, ठीक है, बात है समझ, तो 250 आ जाएगा। तो मेज का मूल्य ये पुराना या नया इसने कंफर्म नहीं कहा इस क्वेश्चन में, इसको ध्यान रखिएगा, किताब में ये गलती है कि वास्तविक या पुराना मूल्य या मूल्य या पुराना मूल्य, ठीक है, पहली चीज। दूसरा, इसको हम दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं, उड़न छू वाले से, ध्यान से समझिएगा कैसे। एक तो किताब वाला जो तरीका है वो भी ठीक है, इस बार जो आया है कि 25% बढ़ाया गया, तो आपको क्या करना है, यहाँ से माय डियर स्टूडेंट 25,000 का 25% आपको निकाल देना, तो यहाँ से 100 और ये हो जाएगा 625 और यहाँ से आ जाएगा 10, ठीक है कि नहीं। और यहाँ से 25 मेज कम खरीद पा रहा है तो 25 का दे देना है भाई पच्चीस ढाई सौ, ठीक है। तो नया मूल्य आ जाएगा, न्यू रेट। आप ऐसे भी इसको जल्दी कर सकते हैं उड़न छू, ठीक है। ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन को अब हम करेंगे, देखिए ध्यान से कि यदि चीनी का मूल्य 18% से कम किया जाता है, काम लिख गया यहाँ पे, इसको हटा देते हैं, कम किया जाता है तो व्यक्ति रुपये 4500 में 16.2 किग्रा चीनी अधिक खरीद पाता है, तो चीनी का नया मूल्य क्या है। तो नया मूल्य हम डायरेक्टली निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हमको क्या करना है, इस 4500 का माय डियर स्टूडेंट कितना कर देना है, 18% निकाल देना, दो जीरो से दो जीरो, अठारह पंजे नब्बे है, ठीक है, और अठारह चौका बहत्तर नौ इक्यासी, आठ सौ दस हो गया। अब कितने का डिवाइड देना है, 16.2 का, ठीक है, पॉइंट कटेगा जीरो, यहाँ से ये दो बार और ये हो जाएगा ऊपर सौ बट्टे कितना दो, तो ये आ जाएगा 50। तो आंसर आप, आपका आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी 50, ठीक है कि नहीं, बात आई समझ में। तो ये भी टाइप हमारा बहुत ही अच्छे तरीके से समाप्त हो चुका है। अब जो नेक्स्ट टाइप है इसका कॉन्सेप्ट आपको समझना होगा, जो कि हमारा टाइप है ना क्वेश्चन नंबर 114 का। देखिए मैंने हर टाइप में 2 या 3 क्वेश्चन आपको कराए, उसका रीजन है एक जैसे क्वेश्चन दे रखे हैं, इसलिए हर टाइप को मुझे समझाना था। ऐसे ही हम कोचिंग में पढ़ाते हैं बच्चों को, दो दो तीन तीन क्वेश्चन करा देते हैं एक एक टाइप से जो हार्ड होता है, उसके बाद बच्चे अपने आप कर लेते हैं और वही आपको करना चाहिए। ऐसा नहीं कि हम आप जब यूट्यूब पे फ्री में पढ़ा रहे हैं तो इसका मतलब आपको बेकार पढ़ा है, अच्छा ही पढ़ाएंगे आपको। जिस तरीके से हम ऑलरेडी बच्चों से फीस लेके पढ़ाते हैं अपने गाँव में, कोचिंग्स वगैरह में, उसी तरीके से आपको पढ़ा। देखिए अब थोड़ा सा समझ लेते हैं इस क्वेश्चन का मतलब क्या है कि जब प्रतिशत लाभ या हानि क्रय मूल्य की संख्या के बराबर हो, इसका मतलब क्या है। इसका मतलब है टाइप को समझना, जैसे कोई वस्तु 50 रुपए की है, ठीक है, तो उसका 50% ही निकाला जाए, उसका 50% निकाल, देखिए 50 है तो 50% मैंने इसका निकाला तो मुझे पता चला कि 25 आ गया, ठीक है। अगर मैं इसमें 25 रुपये बढ़ाकर बेचूं तो कितना आएगा, 75। 25 घटाकर बेचूं इसमें से तो कितना आ जाएगा, 25। बात आई समझ में? तो मतलब जब प्रतिशत लाभ या हानि क्रय मूल्य की संख्या के बराबर हो, मतलब वस्तु 40 की है तो उसका 40% ही आपको प्रॉफिट करना है और 40% ही लॉस करना है। तो ये हो जाएगा 56 और ये हो जाएगा चार चक सोलह चौबीस। बात आई समझ में? लॉस में या प्रॉफिट में, बात आई समझ में? कोई दिक्कत तो नहीं है। अब क्वेश्चन को क्या हम एक्स मान के इसको करेंगे? नहीं, हम इतने बेवकूफ़ तो नहीं है इसको एक्स मान के करें। तो जब ऐसी कंडीशन आ जाए तो आपको चुटकियों में सॉल्व कैसे करना है वो थोड़ा सा समझ लेते हैं। कैसे धुआं धुआं वाला कॉन्सेप्ट हम कर लेते हैं यहाँ पे कि धुआं धुआं वाला कॉन्सेप्ट कौन सा। देखिए ध्यान से कि एक वस्तु को रुपये छियानवे में बेचा गया, यदि उस पर लाभ प्राप्त का प्रतिशत संख्या में उसकी लागत मूल्य के बराबर है तो लागत मूल्य कितना है। तो हमको 96 के फैक्टर कर लेने हैं। अब फैक्टर क्या होंगे, एक तो होता है सोलह छक्के छियानवे, एक होता है बारह अट्ठे छियानवे, हो जाएगा चौबीस चौका छियानवे। यही तो होंगे इसके फैक्टर। तीन तरीके के फैक्टर होंगे भाई। बच्चा बच्चा ही बता देगा कि सर एक तो सोलह छक्के छियानवे होता है, एक बारह अट्ठे छियानवे होता है, एक चौबीस चौका छियानवे होता है। लेकिन my dear student factor कौन से लेंगे, जिनका अंतर 10 होगा। अंतर इसका 10 है, ठीक है, इसका है नहीं है। इन दोनों का देखिए, इन दोनों का अंतर 16 और 6 का 10 है, इसका अंतर 10 है, ठीक है। इनका अंतर 10 नहीं है, इनका भी अंतर 10 नहीं है, तो हम कौन सा लेंगे, 16 और 6, ठीक है। और जो छोटी संख्या होगी उस पर जीरो बढ़ा देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। आप किसी भी क्वेश्चन को आप इस तरीके से उड़ा सकते हैं। देख लेते हैं नेक्स्ट। आप कहेंगे सर ये कौन सा तरीका है, यही तरीका हमारा, देख लीजिए। अब ये कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन में, एक वस्तु रुपए एक सौ चौवालीस पर एक व्यक्ति जो लाभ होता है वह प्रतिशत लाभ उस वस्तु के लागत, देखिए यहाँ का डंडा यहाँ लग गया है, वस्तु का लागत की लागत कर गया, तो मूल्य के बराबर तदनुसार वस्तु का लागत मूल्य ज्ञात कीजिए। तो एक सौ चौवालीस के हमको फैक्टराइजेशन करने हैं, तो सोलह नुम्मा एक सौ चौवालीस, ठीक है, बारह गुणा बारह एक सौ चौवालीस और अठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस, ठीक है। जिनका डिफरेंट क्या होगा, दस होगा। डिफरेंट क्या होगा my dear student, ten होगा। इनका टेन है नहीं है, इनका टेन है नहीं है, इनका टेन है डिफरेंट है, तो ये हो जाएंगे अठारह और कितना my dear student, आठ। जीरो बढ़ा देंगे छोटे वाले पर, आपका आंसर आ जाएगा। बात आई समझ में? ये तो हो गया प्रॉफिट वाला, प्रॉफिट वाला हमारा क्वेश्चन हो गया समाप्त। अब इसी कंडीशन से रिलेटेड अगर हानि वाला आ जाए, लॉस वाला, तो कैसे करेंगे?
वो भी कर लेते हैं भाई, जब तरीका इसका बता तो उसका भी बताएंगे कि कुमार एक वस्तु रुपये इक्कीस में बेचता है तो जिससे उसको उतने ही प्रतिशत की हानि होती है जितने की वस्तु उसने क्रय की थी, तो वस्तु क्रय मूल्य। तो आपको क्या करना है, इस इक्कीस के भी फैक्टर करने हैं। कैसे? आपको पता है सात या इक्कीस होता है और कोई दूसरा फैक्टर भी नहीं है, ठीक है। तो आपको क्या करना है यहाँ पर, इनका योग यहाँ पे वहां पे अंतर, देखिए ये चीज लिख देता हूं कि लॉस वाले में जोड़ दस हो फैक्टराइजेशन का और प्रॉफिट वाले में अंतर दस हो, ठीक है। बात दस पे आके रुक जाती है। यहाँ से देखिए इनका जोड़ क्या है, दस है, तो यहाँ से सात और तीन, लेकिन लॉस वाले में दोनों ही आंसर में आपको जीरो बढ़ा के दोनों ही आंसर आपको यहाँ में लिखने होते हैं। क्यों? देखिए अगर मैं सत्तर का सत्तर परसेंट निकालता, देखिए ध्यान से, अगर मैं सत्तर का सत्तर परसेंट प्रॉफिट करता तो सत्तू सत्तू उनचास, सॉरी इसका लॉस करता सत्तर का, इस इसको करते हैं, देखिए सत्तर का सत्तर परसेंट लॉस करता तो सत्तू सत्तू उनचास इक्कीस आपको बचता, आ जाता इक्कीस। अगर मैं तीस का तीस परसेंट प्रॉफिट करता, सॉरी तीस का तीस का भी तीस परसेंट लॉस करता, मैंने प्रॉफिट तो है ही नहीं, लॉस करता, तो यहाँ पे भी कितना आ जाता, नौ, नौ माइनस कर देते आपका इक्कीस आ जाता। मतलब दोनों कंडीशन से एक ही आंसर आपका आता, तो यहाँ पे दो वैल्यू ठीक हो जाती है कि लॉस में ऐसी दो कंडीशन बनती है, उतने ही परसेंट का उतना ही। अब सपोज कीजिए आपके पास यहाँ पे पचास होता तो पचास का मैं पचास परसेंट निकालता तो यहाँ से मैं डियर स्टूडेंट अगर मैं कहूँ तो कितना आ जाता, पच्चीस लॉस करता था, ठीक है। तो ऐसे फैक्टराइजेशन जब हम करते हैं दो, तो दोनों का लॉस होकर उतना ही आता है बराबर, ठीक है। इस वजह से ये कंडीशन यहाँ पे होती है। अब करते हैं टाइप नंबर नेक्स्ट जो एक सौ उन्नीस वाला है, ठीक है। इसको बड़े ध्यान से आपको समझना है, बहुत ही बेहतरीन तरीके से हम आपको समझाएंगे। इसमें दो क्वेश्चन आपको कराएंगे, दोनों से कहानी खत्म हो जाएगी हमारी, क्योंकि दोनों अलग अलग टाइप के हैं और इसी टाइप के सब क्वेश्चन हैं इसमें, तो घबराने की आपको कोई जरूरत नहीं है, ठीक है कि नहीं। तो समझ लेते हैं भैया करना क्या है। अब देखिए करना ये है कि देखिए जब क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य दोनों ही बढ़ाए या घटाए जाएं, घटाए जाए, इसमें लिखने में बहुत गलतियां हो जाती हैं हमसे, क्योंकि हम गूगल से लिखते हैं, हिंदी टाइप करना तो हमें आता नहीं, ठीक है। देखिए समझ लेते हैं my dear student कि अनु किसी वस्तु का विक्रय मूल्य उसके उत्पादन की लागत से पच्चीस परसेंट अधिक निश्चित करती है। यदि उस उत्पादन लागत बीस परसेंट बढ़ जाती है तो वह विक्रय मूल्य दस परसेंट बढ़ा देती है, तो उसका लाभ प्रतिशत क्या है। देखिए तो उसकी लागत को हम मान लेंगे यहाँ पे हंड्रेड, कितना my dear student, hundred percent, percent में मान लेंगे, ठीक है।
बात ही समझ में, यहाँ तक किसी भी स्टूडेंट को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब किए उसकी लागत से 25% अधिक निश्चित कर दिया मूल्य को, मूल्य को कर दिया 25% अधिक, तो 25% अधिक कर दिया तो कितना हो गया मेरी स्टूडेंट 125। बात आई समझ में, 125%। मैं परसेंट में ही सारी कहानी आपको बताऊंगा, परसेंट से ही सारी कहानी खत्म हो जाएगी। यदि वह उत्पादन 20% बढ़ जाता है, लागत, ठीक है, लागत लागत अगर माय डियर स्टूडेंट 20% बढ़ जाती है तो 20% बढ़ गई तो क्या हो गई 120%। उसने कहा है तो वह वस्तु का विक्रय मूल्य 10% बढ़ा देता है, तो वस्तु ये थी इसका 10% बढ़ा देगा तो कितना हो जाएगा माय डियर स्टूडेंट एक सौ सैंतीस पॉइंट पाँच, साढ़े बारह आ जाएगा ना 10%, तो एक सौ सैंतीस पॉइंट पाँच हो जाएगा। अब उसने क्या कहा है, उसने पूछा है आपसे माय डियर स्टूडेंट कि तो उसका लाभ प्रतिशत कितना है, ठीक है। पहले 120 में बेच रहा है, अब बेच रहा है कितने में, एक सौ सैंतीस पॉइंट पाँच, ठीक है, बेच नहीं रहा था, मतलब पहले बेच रहा था 125 में, अब बेच रहा है 137 में। और लाभ का प्रतिशत कहाँ से आएगा, अब इससे आएगा, क्योंकि ये इसका आप सीपी बन जाएगा, क्योंकि रेट बढ़ चुका है 20%, ठीक है। तो यहाँ से देख लीजिए कितना बढ़ रहा है, सत्रह पॉइंट पाँच बट्टे कितना 120 गुणा कितना 100, पॉइंट कटेगा, जीरो बढ़ेगा, दो जीरो से दो जीरो क्रॉस होगा, तो बारह एकम बारह, यहाँ से कितना पाँच, बारह चौका अड़तालीस, चौदह पॉइंट कुछ आ जाएगा, चौदह पॉइंट कुछ आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। एक और क्वेश्चन करते हैं, इसी तरीके का है और थोड़ा सा चेंज है, जिसमें पैसा आपको दिया गया है, इस वजह से मैंने क्वेश्चन साथ ही साथ आपको लिए उठाया है, और इसी तरीके से हमारे सारे क्वेश्चन सॉल्व भी हो जाएंगे, ठीक है। जो तरीका मैंने आपको बताया बेस्ट है। देखिए, एक आदमी एक वस्तु को 20% लाभ पर बेचता है, यदि उसने वह 20% कम पर खरीदी होती तो 5 रुपये कम में बेची होती तो 25% लाभ होता। वस्तु का विक्रय मूल्य, क्रय मूल्य क्या है, देखिए तो यहाँ पे लागत को मान लेते हैं मान लीजिए स्टूडेंट 100%, मैंने क्या कहा था 100% मान लीजिए लागत मूल्य, ठीक है, कोई डाउट तो नहीं। और थोड़ा सा आगे समझ लेते हैं। अब क्या 20% कम पर खरीदी होती, कितने पर खरीदी होती, 20% लाभ पर बेचता है, पहले तो 20% लाभ पर बेचता है, तो पहले तो 20% लाभ पर उसको बेचना चाहता है, तो एसपी कितना हो जाता है यहाँ पे 120। अब 20% कम पर खरीदी होती है तो 20% कम पर माय डियर स्टूडेंट खरीदी होती तो कितनी हो जाती 80। तो यहाँ से अगर देखें माय डियर स्टूडेंट तो ये कह रहा है 5 रुपये कम पर बेची होती, ठीक है, तो ये 120% है और ये कितना है 80%, ठीक है। तो यहाँ से अगर देखें दोस्तों तो 120% पर बेच रहा था, कम में बेचा होता पाँच, ये पाँच रुपये, तो उससे क्या होता, पच्चीस परसेंट लाभ होता, पच्चीस परसेंट लाभ होता इस पर, ठीक है कि नहीं। तो पच्चीस परसेंट लाभ होता अस्सी पर, दो परसेंट, एक परसेंट, एक परसेंट को करने के लिए ठीक है एक सौ पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस परसेंट लाभ होना, तो एक परसेंट हटाने के लिए सौ ले लीजिए, तो पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौका सौ, चार से कितना बीस, बीस पंजा सौ, ठीक है। तो ये आ जाएगा एक सौ बीस परसेंट माइनस पाँच, ये आ जाएगा सौ परसेंट, ठीक है। ये इधर आ जाएगा, ये उधर चला जाएगा, तो बीस परसेंट हो जाएगा माय डियर स्टूडेंट पाँच के बराबर, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट हो जाएगा पाँच बट्टे कितना, बीस गुणा कितना सौ, तो बीस पंजा सौ, पचम पच्चीस, ठीक है। अब लास्ट क्वेश्चन और है, क्वेश्चन नंबर एक सौ चौबीस, जो कि इसी तरीके का है और इसको हम आपको कराएंगे ही नहीं। हम लास्ट में एक क्वेश्चन इसीलिए लेके आते हैं कि सेम टू सेम बताते हैं, वही तरीके का आपसे पूछा जाता है कि भैया इस तरीके से मैंने ये क्वेश्चन आपको कराया है ना, इसी तरीके से ये होगा, सेम टू सेम, कोई परिवर्तन नहीं है। लेकिन दोस्तों सबसे बड़ी बात ये कि आपको इसका कमेंट में मुझे आंसर बताना है कि मुझे इससे ये पता लगता है कि आपने मेरा पूरा वीडियो देखा है कि नहीं देखा है, आपने कमेंट करेंगे या नहीं करेंगे। तो आपसे हमली रिक्वेस्ट है, यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें and thank you for watching my video, और नेक्स्ट क्लास का इंतजार करें।